वाले लड़का ये बोला कि मैं नशा नहीं करता और ड्रिंग को तो हाँ तक नहीं लगाता और शादी वाले दीन मंडब में फुल पी के आया ऐसे हलात में दुलहन क्या करेगी मंडब छोड़के भागेगी न इस दुनिया में हर चीज की शुरुआत हर चीज की शुरुआत इनसान पूद करता है लेकिन नशा खासकर दारू इसकी सुरुआत दूसरों से होती है वो भी जोड़ जवर्दस्ती चार दोस्त बैठ जाएंगे और जो एक दोस्त नहीं पीता होगा उसको जवर्दस्ती पिलाएंगे पहला वाला बोलेगा तुझे भाई की कसम पी तू अब बड़ा हो गया है तू शेड है तू टाइगर है बच्चो वाली हरकत मत कर ना कट जाएगी अपनी अगर बंदा नहीं पीया तो उसे फिर अलग तरीके से पिलाएंगे बोलेंगे तुझे होने वाली भाभी की कसम अगर बंदा पी लिया तो ठीक वरना होने वाली भाभी तो गई बीन गलती के उपर है ना इनके ना पीने के एक बहाना बता दो एक बहाना इनका एक इनसे प्यार से बोलो, ओ जी, दारू मत पीजिए, तो बोलेंगे तू पागल है क्या, सेहत के लिए नुक्षान उसको होता है जो दारू के साथ सिग्रेट पीते हैं, मैं तो सिर्फ दारू पीता हूँ, तो कोई डायलोग मारेगा, कि मैं सिग्रेट पीता हूँ, दारू पीत एक, कोई मर गया है तो पीना है, कोई पैदा हुआ है तो पीना है, किसी की ब्रेक अप हुई तो पीना है, किसी का पैच अप हुआ तो पीना है, मतलब हर हाल में पीना है, किट भी मेरा, पट भी मेरा, सिक्का, मेरे बाप का, पीना गलत नहीं है, बिल्कुल भी गलत नहीं है, अगर आपकी income कडोरो है लाखो है तो सौक से पीजिए 60-70 हजार भी है तो दिल खोल के पीजिए दिक्कत तो उनको आती है जिनकी मंथली पेमेंट 10 से 15 हजार होती है उनकी आधिकामाई तो पीने में चली जाती है और दिक्कत पीने वाले को नहीं आती है उनकी बीबी और बच्चों को आती है बेटी को पढ़ना है English Medium में बट वो Hindi Medium में पढ़ती है बच्ची को स्कूटी चाहिए College के लिए बट वो cycle से काम चलाती है Science लेके पढ़ना है लेकिन Arts लेके पढ़ती है हर लड़की का एक सपना होता है कि उसका जीवन साथी डाप्टर हो, इंजिनियर हो, अच्छा घर परिवार हो लेकिन पापा ये नहीं रखी तो अब उस लड़की को भी वही जिन्दगी जीना है जो पूरी जिन्दगी उसकी मा जीते हुए आई है मैं इस कारेक्टर में दस दिन से हूँ और ऐसा लग रहा है कब शूटिंग खत्म हो और मैं इस कारेक्टर से बाहर निकलूं मेरा दम घुट रहा है तो उन औरतों के ऊपर क्या बित्ती होगी जो पूरी जिन्दगी इस हालात को जेलती हैं ऐसी कड़ोडों लोग है लाखों औरते हैं जो इस तकलीप से गुजरती हैं मैंने काया पीना गलत नहीं है लेकिन किसी को जवर्दस्ती पिलाना गलत है शौक्यल तोर पे जो आप पीते हो वो गलत है क्योंकि जितने भी लोग आपको जोड़ जवर्दस्ती पिलाते हैं वो भगवान से दुआ करते हैं कि आगे चलके उनके बेटे को ये लत ना लगे लट लगने में सिर्क दो दिन लगती है और छूटने में पूरी जिन्दगी फिर भी नहीं छूटता बाकी तो आप लोग समझदार हों